नफरत छोड़ो भारत जोड़ो के उद्दिस के साथ अक्यल भारती कॉंग्रेस कमेर्टी के निर्देश एवं प्रिदिस के आहवान पर जिला सेहर कॉंग्रेस के द्वारा अस्ये प्याट्रा की शुरुआत की गए यात्रा के सुरुगात के आउसर पर कॉंग्रेस कारकरता पुरानी गल्लामंडी इस्तित गांधी पृतिमा के पास एकात्रित हुए जहां सरप्रतम राष्टपता की पृतिमा पर माल्या अरपन किया गया तदुपरांत सेवदल की अगवाई में उपस्तिती कॉंग्रेस कारकरता उने जहन्डा बंदन करते हुए सलाम ही दी इस आउसर पर आउजयत यात्रा के उद्दे से सेर कॉंग्रेस की अध्यक्ष ने भी सभी को आउगत कराया और भाच्पा सरकार पर राष्टभाव की जागरती के नाम पर घरगर तरंगा अभियान को ले कर कटाक्ष करते हुए नसाना साधा और राष्टद्वच को परचार एवं चुनाओ की चीजना करार देते हुए सम्मान का प्रतिक करार दिया उन्होंने इसके सम्मान के साथ भाच्वा सरकार द्वारा खिलवार करने का आरूप भी लगाया है इसके बाद तीन-तीन की लान में पंक्ती बद्दे होकर हाथों में तरंगा जंडा था मभारत माता के जैगोस के साथ कदम से कदम लाकर कॉंग्रेस कारकरताओं की पद्यात्रा शुरू हुई जो नेंगर के फिर मुक मारगों से होती हुई तीन बत्ती गोर प्रतिमा पहुंचे संपन हुई इस दोरान निकाली गई यात्रा का जिगा जय पुस्परवर्शा के साथ श्वागत भी क्या गया आवज़त पधियात्रा में कॉंग्रेस के सभी बिंगे के पदाधी कारी कायकरता नर्वार्चित पाल सदरोन के प्रतिनिदी और मेयार की प्रत्यासी रही निदी सुनील जनवी सामिल रही द्वजबंदन के इस कारिक्रम में यहाँ पर उपस्ते सभी सम्मानित कॉंग्रेस परिवार के सदसगन सागर शहर की जनता सम्मानी हमारे सेवा दल के साथी और समस्त कॉंग्रेस परिवार आज नौगस्त का वो दिन जब हमारे स्वतंतता संग्राम सैनानियों ने ये नारा लगाया कि अंग्रेजो भारत छोड़ो नौगस्त का वो दिन हम सबको इसलिए भी याद रखना है कि आजादी के दिवानों ने आजादी की शुरुवात आज नौगस्त को करी थी और उसके दमपर उनके त्याग और तपस्या के दमपर उनके वलिदान के दमपर हम सबको आजादी मिली और आज आजादी का 75 वर्सगाट हम सब मना रहे हैं साथियों हम सब को इस बात को याद रखना होगा, ये तिरंगा, ये तिरंगा सिर्फ ये तिरंगा नहीं है, ये तिरंगा हमारे देश की आन, बान और सान है, ये हमारी शौरे का प्रतीक है, ये हमारे राष्ट की एक्टा का प्रतीक है, ये हम सब के गर्व का प्रतीक है, ये सब कॉंग्रेसियों के दिल और दिमाग पर वसा है। उसके लिए हमें किसी के स्रेटिफिकेट की आवश्रक्ता नहीं है। इस देष को आजाद करा है। जिनों ने इस तिरंगे की स्थापना की और जिनों ने 15 अगस्त 1947 को में लाल के ले की प्राचीर से पंडित जबाल लाल नेरू ने अंग्रेजों का जंडा उतार कर तिरंगे को फेराने का काम किया है यह इतिहास सिर्फ और सिर्फ कॉंग्रेसियों के पास है और जिसके पास इतियास है उस इतियास की वेल्यू उसका सम्मान करने का काम भी हम सब कॉंग्रेसियों को करना होगा आज 9 अगस्त के दिन हम सब तिरंगा यात्रा निकाल कर पूरे सागर को पूरे मदप्रदेश को और पूरे देश को इस बात का मैसेज देने का काम करेंगे कि तिरंगे को प इसके सम्मान की चीज है और हम सब के दिलों से बुज़डा हुआ सम्मान है आज इस अबसर पर मैं कॉंग्रेस परिवार के सभी सम्माने सातियों से आवान करूंगी इस तरंगे की आनबान सान को अखंड बनाए रखने का काम और बीड़ा उठाने का काम हम सब को करना होगा इसी आसा और इश्वास के साथ 75 वी वर्सगांट के उपलक्ष में आप सभी को सुपकामनाय और वधाईयां सादर जेहिंद जे भारत वोग्राम रखा गया था अगस्त का आन्थी का दिवस है भारत छोडो गांदोलन की चुदवात इसी दिन से हुई थी पूरा अगस्त क महिना ही हमारे लिए पत्वाश्टी वर्सटी से बहुत महत्मून है ओगांदी जी ओपर दिख रहे होंगे आपको उनके देशा निर्देश पर हम लोग काम करते हैं और उन्होंने ही भारत छोडो गांदोलन की चुरूआत की उनीस सो बैयालीस से उनीस सो से जब तक हमें स दोलन संपनों